स्वागत है मेरे चैनल Anita Pakshala में। आज हम बनाएँगे चिली पनीर, बहुत टेस्टी, एकदम होटल के जैसा, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से, और बहुत जल्द बन के तैयार भी हो जाएगा। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। दो बड़े साइज़ के प्याज को हमने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है और उसे अलग-अलग कर दिया है। हमने तीन शिमला मिर्च को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। चौकोर पीस में हमने 250 ग्राम पनीर लिया हुआ है, लहसुन है, अदरक और हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिया है। पनीर को प्लेट में डाल लेंगे। हमने पनीर को उबाल लिया है पानी में नमक डाल करके, क्योंकि ये पैकेट वाला था। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मैदा और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच नमक। अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। पैन में हमने एक बड़े चम्मच जितना तेल डाल दिया है। अब इसको हम चारों तरफ फैला देंगे। इसमें हम एक एक करके सारे पनीर को डाल देंगे। तो देखिए हमने सारे पनीर को डाल दिया है। अब हम इसी तरह से सारे पनीर को पलट देंगे। तो देखिए पलटने के बाद हमारा कितना प्यारा गोल्डन कलर का पनीर दिख रहा है। अब हम इसको चलाते हुए थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे अच्छे से। अब ये फ्राई हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। पनीर हमारा ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट फ्राई हुआ है। अब हम पैन में थोड़ा सा और तेल डालेंगे। तेल पहले से भी इसमें है। इसमें डालेंगे कुटा हुआ लहसुन। आप चाहें तो बारीक बारीक काट भी सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक। इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। कटी हुई मिर्च, इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को चलाते हुए हम भून लेंगे। प्याज हमारी भून रही है, तब तक हम ग्रेवी के लिए घोल बना लेते हैं। उसके लिए हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है। अब इसमें डालेंगे हम पानी। इसको अच्छे से चला के हम मिक्स कर लेंगे। इसमें लम्स नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे।
तो देखिए हमारा घोल बन के तैयार हो गया। प्याज को हम थोड़ी देर और भूनेंगे। तो देखिए हमारी प्याज भून गई, हमको ऐसा ही चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च। इसे भी हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। शिमला मिर्च को भी हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। तो देखिए, अब शिमला मिर्च भी हमारी भून गई है। अब इसमें हम डालेंगे ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच। इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे सोया सॉस एक चम्मच। इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे टमाटो सॉस दो चम्मच। इसको भी हम मिला लेंगे। इसमें डाल देंगे एक चम्मच विनेगर। अब डालेंगे कॉर्नफ्लोर और कश्मीरी लाल मिर्च का जो हमने घोल बनाया था। इसको हम चलाते हुए थोड़ी देर पकाएँगे। देखिए अब गाढ़ा होने लगा। अब हम इसमें डालेंगे पानी। सब्ज़ी में जितना ग्रेवी रखना है, उसके हिसाब से हम पानी डाल लेंगे। इसे अच्छे से चलाते हुए हम मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे हम इसमें नमक। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। नमक हमने पहले पनीर में भी मिलाया हुआ है। अब यहाँ डालेंगे फ्राई किया हुआ पनीर। इसे मिक्स करेंगे। ये बन गया हमारा chilli paneer होटल से भी ज़्यादा अच्छा। अब हम डालेंगे कटी हुई हरी प्याज की पत्तियाँ। देखिए, ग्रेवी वाला चिली पनीर बिल्कुल कम समय में बन के तैयार है। चलिए अब हम गर्मा गर्म चिली पनीर को परोसते हैं। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।